Hello everyone, welcome back in our channel. Friends, this is Kapil and आज हम इस वीडियो में CTET MATHS PAPER - 2 को लेके पार्ट थर्ड आज हम देखेंगे, जिसमें हम डिस्कस करेंगे SQUARE AND CUBE ROOTS से किस तरीके से आपसे CTET के जो पेपर 2 में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं और सारे क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर रहे हैं, जिससे क्या होगा हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को हम फेस कर सकते हैं। सारे ही क्वेश्चन आपको डिफरेंट देखने को मिलेंगे, सिमिलर क्वेश्चन मैंने यहाँ पे नहीं नोट किया, ठीक है ना। पहला आपका जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और जिन बच्चों ने अभी तक वो जो वीडियो नहीं देखी, दो टॉपिक्स पे मैं डाल चुका हूँ, डेसिमल और FRACTION पे, उनसे रिलेटेड किस तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो वहाँ पे हमने डिस्कस किए थे। इससे हटके ज़्यादा आपको प्रिपरेशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपको डेली ही ऐसे एक ना एक वीडियो आपको टॉपिक्स वाइज मिलता रहेगा और आपका जो मैथ का जो 15 मार्क्स का पार्ट रहता है आप इजीली उस पर अपना टारगेट आप कर सकते हो। ओके, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, सॉल्व सारे मैंने कर रखे हैं, ठीक है ना। X is equal to under root में दे रखा है 2019 का SQUARE plus 2019 plus 2020, then आपको बताना है टू एक्स माइनस वन। पहले इस SQUARE ROOT को सॉल्व करने के बाद आपको एक्स का वैल्यू निकालना है, वो आएगा 2020, ठीक है ना। आप सॉल्यूशन यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है ना, ज़्यादा टाइम वेस्ट हम नहीं करेंगे, सॉल्यूशन मैंने आपको यहाँ प्रोवाइड करा दिया, ठीक है ना। एक्स का वैल्यू निकलने के बाद आपको क्या करना है, टू एक्स माइनस वन में वैल्यू पुट कर देना एक्स का, टू मल्टीप्लाई एक्स का वैल्यू कितना निकला ट्वेंटी ट्वेंटी माइनस वन, ठीक है ना। अब जब इसका मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 40 और 40 माइनस वन कितना हो गया 40 39, यानी कि जो ऑप्शन है प्यारे बच्चों, हमारा जो ऑप्शन है वो ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है ना। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। ये क्वेश्चन आपसे CTET 2022 में पूछा गया है, देख लीजिए जो बच्चे पेपर 2 की तैयारी कर रहे हैं। ओके, नाउ तो किस तरीके का आपका लेवल रहता है, अंडर रूट में 0.081 multiply 2.5 multiply 3.24 divided by 0.0625 multiply 7.29, ठीक है ना। देखो सेम प्लेस पे डेसिमल थे तो ये वाले जो डेसिमल थे वो मैंने यहाँ पे कट कर दिए, ये नंबर सेम 324 729 ऐसे रहने दिया, इनका डेसिमल रिमूव कर दिया मैंने, 81 का 81 रहने दिया, 25 का 25 रहने दिया, 625 को मैंने 625 यहाँ लिख दिया, ठीक है ना। अब इसमें जो जीरो था 1 2 3 4, 4 प्लेस बार आता था तो 4 0 ऊपर लिख दिए। अब यहाँ पे 1 2 3 ये रहा और एक इसका ये रहा, तो 4 यहाँ पे आ गए, तो यानी कि ये भी आपका कंप्लीट पार्ट यहाँ से कट हो जाएगा। अब बाकी जितने भी नंबर हैं सारे SQUARE नंबर बनेंगे, ठीक है ना। तो ये 9 का SQUARE होता है, ये 5 का होता है, ये आपका 18 का होता है, ये 25 का, ये 27 का, ठीक है ना। पेयर आप निकाल लोगे तो आप देख सकते हो सॉल्यूशन सिक्स अपॉन फाइव यानी कि 1.2 आपका जो आंसर यहाँ पे आएगा, जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन आपका नंबर बी सही हो जाएगा। देख लीजिए किस तरीके से पेपर 2 में आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 और 4 की। तो ये रहा उन दोनों का सॉल्यूशन। 3 में बोला गया था क्यूब रूट आपको दे रखा है nine multiply ten to nine का डिवाइडेड बाई Under root twelve one forty seven is equal to किसके होगा। CTET 2022 का आपका क्वेश्चन है। तो करना क्या है, पहले हम इनके क्यूब रूट निकालेंगे। ये जो ब्रेक होगा थ्री इंटू थ्री में होगा, फिर टेन ट्वेंटी यानी कि जब आप फैक्टर करोगे तो वो बनेंगे थ्री सेवन सेवन सेवन। अब ये SQUARE ROOT है, two into four into three, forty seven को ब्रेक करें, three multiply seven multiply seven, SQUARE ROOT है तो यहाँ से पेयर निकल के आएंगे, डिवाइड ऐसे ही रहा। अब ये क्यूब रूट है तो तीन तीन के पेयर बनेंगे, तो ये थ्री इंटू सेवन यहाँ आ गया। डिवाइड का साइन है तो ये पूरा पूरा पार्ट नीचे रहेगा। आपका क्या हुआ यहाँ से थ्री सेवन से थ्री सेवन कंप्लीट कट हो जाएगा, ठीक है ना। वन बाई टू आपका यहाँ रह जाएगा सिर्फ। जो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर आपका ये रहा। तो क्वेश्चन है ये CTET 2013 का, तेरह में क्वेश्चन आपसे पूछा गया है under root sixteen, under root eight, under root four. पहले इस वाले इसका रूट को सॉल्व करेंगे, जो फोर होता है वो आपका किसका होता है टू का, तो एट टू जस्ट सिक्सटीन हो जाएगा। फिर बनेगा सिक्सटीन, सिक्सटीन किसका होता है फोर का, सिक्सटीन इंटू फोर बन जाएगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर किसका होता है एट का। ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस को हम लास्ट वाले इसका रूट से सॉल्व करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन है under root ten fifty eight multiply six forty eight equals to eighteen divided by x. X का वैल्यू आपको बताना है, क्रॉस मल्टीप्लाई के लिए एटीन एक्स हो गया। अब ये सेम SQUARE ROOT थे तो एक में ही हमने लिख दिया। जब आप इसके फैक्टर करोगे तो जैसे आप टू से इसको ब्रेक करोगे तो आपको मिलेगा two into three twenty four. Similar इसको टू से ब्रेक करोगे आपको मिलेगा two multiply five twenty nine. ये जो होता है एटीन का SQUARE होता है और फाइव ट्वेंटी नाइन आपका ट्वेंटी थ्री का होता है। ये टू दो बचे उनका अलग से पेयर बन गया। तो ज़्यादा आगे कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा माइंड हमें ओपन अपना करके रखना है। तो पेयर बन गए टू एटीन ट्वेंटी थ्री बाहर आ गया, एटीन से एटीन कट हो गया, रिमेनिंग पार्ट आपका forty six, two into twenty three forty six, यानी कि जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। देख लीजिए CTET में जो लेवल रहता है क्वेश्चन का इसी तरीके से आपका रहता है। तो नाउ यहाँ दे रखा है under root five plus cube root x is equal to three. X आपको बताना है CTET 2013। तो पहले क्या किया मैंने, बोथ साइड SQUARE कर लिया। SQUARE करने पे क्या होगा, इसका जो रूट है वो कट हो जाएगा, remaining part five plus cube root x is equal to three का SQUARE यानी कि नाइन हो गया। यहाँ पे फाइव को लेके जाएंगे राइट हैंड पे, साइन बदलेगा तो नाइन माइनस फाइव फोर हो गया। अब जो क्यूब रूट एक्स होता है इसको हम एक्स का पावर वन बाई थ्री भी लिख सकते हैं, बट हमें ओनली एक्स का वैल्यू चाहिए। वन बाई थ्री रिमूव करना कैसे होगा, बोथ साइड मैंने क्यू ले लिया, पावर के ऊपर पावर होती है मल्टीप्लाई, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो x is equal to four का क्यूब यानी कि सिक्सटी फोर। जो ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन डी एकदम सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो ना बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन आपका ये रहा, क्वेश्चन नंबर सेवन और एट।
सेवन दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, under root zero point zero four zero nine six. मैंने क्या किया, डेसिमल रिमूव कर दिया और सिक्स जीरो नीचे इंक्रीज कर दिया मैंने, ठीक है ना। फिर इसके बाद क्या हुआ, ये जो फोर जीरो नाइन सिक्स होता है वो सिक्सटी फोर का होता है। ऑप्शन को देखेंगे, ऑप्शन में क्या है, सिक्सटीन आ रहा है। डायरेक्टली अब मैंने एलिमिनेट किया है, सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन तो टू फिफ्टी सिक्स होता है, बट क्यूब रूट में तो फोर जीरो नाइन सिक्स है, यानी कि सिक्सटीन वाले दोनों ही क्वेश्चन यहाँ से एलिमिनेट हो चुके हैं। तो मैंने क्या किया, हंड्रेड वन परसेंट अब ये सिक्सटी फोर का होगा, क्योंकि इसका रूट है, इसका रूट सिक्सटीन का तो टू फिफ्टी सिक्स होता है, तो ये बचा हुआ अब इन दोनों एक में से कोई एक ऑप्शन सही होगा। तो मैंने डायरेक्ट इसको सिक्सटी फोर मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर लिख दिया, पेयर बन गया, ये बने आपके सिक्स डेसिमल नीचे, तो तीन का पेयर नीचे आ गया। डेसिमल हमने पुट किया तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स फोर आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की, तो देखिए किस तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन नंबर एट पूछा गया है। Eight x under root two forty three equals to y under root eight sixty seven, आपको एक्स माइनस वाई बताना है, CTET 2016 का क्वेश्चन है। तो मैंने क्या किया, पहले मैंने यहाँ पे डिवाइड बना लिए, एक्स के नीचे वाई भेज दिया और टू फिफ्टी थ्री को एट सिक्सटी सेवन के नीचे भेज दिया। इनके फैक्टर जब आप करोगे तो आपको थ्री मल्टीप्लाई सेवनटीन सेवनटीन, इसके three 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 into three आपको देखने को मिलेंगे। सेवनटीन पेयर हो गया, सेवनटीन अंडर रूट थ्री, और यहाँ से क्या हुआ, तीन का एक पेयर आ गया, एक तीन का आ गया, रूट थ्री, रूट थ्री से आपका रूट थ्री यहाँ पे कैंसिल हो गया, remaining part seventeen upon nine, okay equal किसके चल रहा है, एक्स अपॉन वाई के, एक्स का वैल्यू सेवनटीन, वाई का वैल्यू नाइन, दोनों को आप माइनस करोगे तो आपको मिल जाएगा एट। उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। लिटरली थोड़ी बहुत भी कहीं भी एक्सप्लेनेशन में कमी रह गई हो तो प्लीज़ आप समझने की यहाँ पे कोशिश करना। तो ऐसे ही वो क्वेश्चन मैं ढूंढ ढूंढ के आपको ऐसे ही वीडियोस आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा टॉपिक्स वाइज, जिसमें आपसे प्रीवियस ईयर में किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.